कोरोना को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, लगातार कोरोना के जो आंकड़े हैं उनमें लगातार बढ़ोतरी हो रही है और अब राजस्थान में कोरोना से करीब 6000 लोग संक्रमित। 2 बजे तक 107 कोरोना पॉजिटिव मिले। लगातार आंकड़े बढ़ते हुए डूंगरपुर में 22, नागौर में 17, जालौर में 11 कोरोना पॉजिटिव पाए गए। जोधपुर में 10, सीकर में 9, Jhunjhunu में 8 कोरोना पॉजिटिव मिले। चित्तौड़गढ़ में 7, Kota में 6 कोरोना पॉजिटिव पाए गए। Jaipur और सिरोही की अगर बात करें तो यहां पर 4-4 कोरोना पॉजिटिव पाए गए। Ajmer और Udaipur में 3-3 कोरोना पॉजिटिव मिले। बारां और झालावाड़ में 1-1 कोरोना पॉजिटिव मिले। बाहरी राज्य का 1 कोरोना पॉजिटिव पाया गया। राजस्थान में कोरोना पॉजिटिव की संख्या इसी के साथ 5952, 6000 के करीब ये संख्या पहुंचने वाली। राजस्थान में 2 बजे तक 160 कोरोना पॉजिटिव पाए गए। लगातार आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं, हर जिले से कोरोना के मरीज सामने आ रहे हैं। 6000 के करीब पहुंचने वाली है ये संख्या। लगातार आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं, रोज इन आंकड़ों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए हमारे संवाददाता लोकेश ओला फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं। लोकेश, देखिए हर जिले से बिल्कुल ये कोरोना पॉजिटिव रोज सामने आ रहे हैं और अब 6000 के करीब ये संख्या पहुंचने वाली है।
जी बिल्कुल, लगातार प्रदेश में कोरोना पॉजिटिव की संख्या बढ़ती जा रही है और अब तकरीबन 6000 के करीब ये संख्या बढ़ने जा रही है। प्रदेश में आज 107 कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आए हैं और अब जो मरीजों का आंकड़ा प्रदेश में 5952 हो चुका है।
जी
वहीं मौतों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है और प्रदेश में अब तक 143 कोरोना पॉजिटिव की मौत हो चुकी है।
जी
हालांकि जिस तरह जो कोरोना पॉजिटिव सामने आ रहे हैं उसमें सबसे अधिक संख्या अब जो प्रवासी आ रहे हैं उनकी ही सबसे अधिक कोरोना पॉजिटिव अब वो सामने आ रहे हैं और अब प्रदेश में अब तक 946 जो प्रवासी है वो कोरोना पॉजिटिव मिल चुके हैं।
जी
इसमें बात करें सबसे अधिक डूंगरपुर में सबसे अधिक प्रवासी सामने आए हैं और अब तक वहाँ पर 223 कोरोना पॉजिटिव प्रवासी मिल चुके हैं।
जी
हालांकि जो एक्टिव केसेस बात करें तो वहाँ पे डूंगरपुर में 233 कोरोना पॉजिटिव है।
जी बिल्कुल बिल्कुल लोकेश तमाम अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। आपको बता दें लगातार ये आंकड़े बढ़ते हुए कोरोना के कहर के चलते।